आपका जेट के डिजिटेशी स्कूल में प्यारे बच्चों हम देख रहे हैं ब्रीच कूर्स का तीसवा दिन जमात है सुलुप और मस्मून है हमारी प्यारी पुर्दू सलायत और तुसूरात में देखते हैं एक्तवास पढ़ना समझना और लिखना आओ मालू करें पहरे बिच्चों एक्तवास गोर से पढ़िए ईद इद खुशियों का तैवार है इद कौन सा तैवार है खुशियों का इसकी तैयारी कई दिन पहले शुदू हो जाती है घरों में सफाई होती है रंग लगाया जाता है सब के लिए नई कपड़े खरीदे जाते है घर के लिए मेवे और इत्रु खरीदे जाते है लड़के हा ओ देखो नीम की उची शाख के पीचे से चांद नजर आ गया हर तरफ इद की चहल पहल शुरू हो गई बच्चे बुड़े जवान नहीं कपरे पहन कर नमाज के लिए इद गाह रवाना हो गए नमाज के बाद एक दूसरे को गले मिखने लगे इखर पहुँच कर सब एक दूसरे से इद मिले अम्मी ने शीरपुर्मा और सविया खिलाई वरों ने बच्चों को इद दी हर तरफ फूब रवनक है खुशिया ही खुशिया ही इद का तहवार सब को पसंद है आओ एहरियत पैदा करें इद कैसा तहवार है एद खुशियों का तहवार है लड़किया हातों में क्या लगाती है लड़किया हातों में महती लगाती है नमाज के लिए सब कहा जाते है नमाज के लिए सब इद गा जाते है इद का चांद कहा नजर आया नीव की ऊचे शाक के पीछे हमें चान नजर आया आये आप देखते हैं आओ मश करें इप्तबास में से चार हुर्फे अलफ़ाज ढूंऑ कर लिखिए चार हुर्फे अलफ़ाज पेरे बच्छो य erre चान ये चार हुर्फ़ाज इसके बास नमाज उसके बाद देखें यहाँ पर और को से अलफाज मिलते हैं वो लिखने हमें रोनग जवान शाप तो इस तरह कि पहरे बच्चों अलफाज आपको लोने हैं और लिखने हैं इव की तयारी इस इन्वान पर तीन सत्रे लिखें पैरे बच्चों इव किता यारी आप किस तरह से करते हैं उस पर तीन सत्रे आपको लिखनी है आप लिखिए पैरे बच्चों हम मिलते आपसे अगली वीडियो में एक नई वीडियो के साथ